Mister Jha and Mrs Jha के किचन में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक यूनिक रेसिपी, dal makhani. यह dal makhani हम ढाबा स्टाइल में हम बनाएंगे और यकीन मानिए यह dal makhani आपको बहुत ही पसंद आएगा। यह dal makhani बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामग्री लगेगी और कौन सी दाल लगेगी यह भी हम देखेंगे, क्योंकि इसे हम ढाबा स्टाइल में बनाएंगे तो कोई भी दाल से इसे हम नहीं बनाएंगे। और अब बहुत सारी बातें हो चुकी, अब हम चलते हैं dal makhani बनाने। तो इसके लिए हमें सबसे पहले उड़द का दाल, जो काला वाला उड़द का दाल होता है वही लगेगा। और जैसे कि अगर आप चाहें कि हम बिना छिलका वाला उड़द का दाल ले लें तो उससे यह स्वाद नहीं आ पाएगा। तो काला वाला जो छिलका का उड़द का दाल रहता है वही दाल हमें लेना है। और जैसे कि हमने दो वाटी तक उड़द का दाल लिया है तो हमने एक ही वाटी राजमा लिया है। इसमें राजमा डालना ज़्यादा ज़रूरी है, बिना राजमा के dal makhani मतलब dal makhani जैसे नहीं लगेगा। और इसे हम क्या कर रहे हैं, झटपट बना रहे हैं। तो आपने देखा होगा कि इसमें हमने गर्म पानी डाला था। जैसे अगर आपको सुबह बनाना है तो आप रात में भिगा दीजिए तो आप सुबह बना सकते हैं, या हमने सुबह भिगाया था और जैसे कि बारह एक बजे तक हमें इसे बनाना था dal makhani, तो इसको हमने गर्म पानी में डाल दिया था। तो उससे क्या होगा, हमारा राजमा जो है वो थोड़ा सा नरम हो जाएगा और दाल तो भीग ही जाता है चार से पाँच घंटे में। तो यह सब करके, और यह जो छिलके वाली दाल है तो इसे हम क्या करेंगे, जब पाँच छः घंटे बाद इसे हम तीन से चार पानी से धो लेंगे, क्योंकि अगर हम यह अच्छे से नहीं धोएंगे तो हमारा जो dal makhani है वह बहुत ही काला सा लगेगा, देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो इसके लिए जब तक पानी हमारा सफ़ेद सा ना हो जाए जब तक हमें यह दाल को धोना है। और अब हमारा दाल भी धो के हो गया है। अब हमने क्या किया है, हमने तीन टमाटर को मिक्सर में पीस लिया था। तीन चार जितना आपको पसंद हो, खट्टा जैसे आपको लग, अच्छा लगता हो उस हिसाब से हमने तीन टमाटर, छोटे-छोटे थे तो हमने तीन ही डाले थे। तीन टमाटर को हमने अच्छे से बारीक सा पीस लिया था। अगर आप बारीक सा नहीं पीसना चाहते हैं तो कद्दूकस करके डालिए, लेकिन काट के मत डालिएगा। अब हम dal makhani बनाने के लिए कुकर लेंगे और कुकर में हमने दाल को पलटी कर दिया है और इसमें हमने एक गिलास तक कभी पानी डाला है और अगर हमें लगेगा तो हम बाद में पानी डालेंगे। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, दाल में जो हमने टमाटर पीस के रखा था वह टमाटर को डाल देंगे और हल्दी डालेंगे।
स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और यह सब डाल के अभी हमें इसमें कुछ नहीं डालना है। और इसमें आप चाहें तो जो इलायची रहता है हमारा, उसे हमें कूटना नहीं है, पीसना नहीं है, अक्खा सा जो इलायची रहता है उसे हम डाल देंगे। उससे भी यह dal makhani का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। हमने चार डाला है और यह सब डाल के अभी आप देख रहे हैं इसमें हमने कुछ नहीं डाला है और ढक्कन बंद करके पाँच से छः सीटी तक इसे हम और इसे हम पका लेंगे। और हम dal makhani बना रहे हैं तो उसके साथ बिना चावल के वह dal makhani बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो इसके लिए हमने क्या किया है, थोड़ा सा हमने चावल भी बनाया है। और यह चावल का वीडियो हम ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, हम झटपट में हम भात तैयार कर लेंगे। और यह भात जो है ऐसे हमें तैयार करना है कि यह दाना एकदम छोटा-छोटा सा दाना रहे, उतना अच्छे से हमें भात बनाना है। अब हमारा भात तैयार हो गया है तो अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में ऑयल डालेंगे, चाहे घी डालिए। हमने ऑयल डाला है और उसमें हम जीरा डाल के, ज़्यादा हम लाल नहीं होने देंगे जीरा को, हल्का सा जैसे ही वो चटपटाने लगे तो उसमें अब हम क्या करेंगे, जो हमने भात तैयार किया था वह हम डाल देंगे। और भात पकाते टाइम हमने नमक नहीं डाला था तो अभी हम भूनते टाइम इसमें नमक डाल देंगे। और यह नमक डालने के बाद यह राइस का जो है स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाता है। और इसमें हम हरा सा धनिया भी डाल देंगे। यह डालने के बाद यह राइस बहुत ही अच्छा देखने में भी लगता है और खाने में भी यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगता है। अब हमारा भात का प्रोसेस तो हो चुका है। अब हम dal makhani की तरफ फिर से चलते हैं। अब हम कुकर खोलेंगे। अब देखिए हमारा dal makhani जो है अभी पूरी तरह से तैयार नहीं हुआ है, लेकिन देखने में यह कितना अच्छा लग रहा है। अभी इसमें हम क्या करेंगे, अगर आपके पास मथनी हो तो मथनी से, नहीं तो हम यह करछुल से ही इसे अच्छे से हिला लेंगे, मिला लेंगे, दाल को दाब लेंगे, क्योंकि ज़्यादा हमें मिलाना भी नहीं है और इसमें हम कितनी भी सीटी लगा दें यह दाल जो है ऐसे ही रहने वाला है। तो इसके लिए इसे हमें मथना ज़रूरी है। तो इसे देखिए हम ऐसे ही मथ रहे हैं और यह दाल जो है गाढ़ा सा होते जा रहा है। हमें यह दाल पतला बिल्कुल नहीं करना है। अब हमारा दाल भी तैयार हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, अगले प्रोसेस में चलेंगे। अब हमने फिर से वही कढ़ाई ली है और इसमें हमने ज़्यादा सा ऑयल डाला है। और जैसे आप बोल देंगे कि dal makhani का मतलब मक्खन तो हमने कहीं डाला ही नहीं है, तो हम मक्खन नहीं डालेंगे। हमने dal makhani बनाने के लिए बटर का इस्तेमाल किया है। आपको पसंद हो तो आप मक्खन भी डाल सकते हैं।
हमने नहीं डाला है, हमने बटर ही डाला है। और बटर को हमें ज़्यादा नहीं जलाना था, इसके लिए हमने ऑयल डाल के पहले जीरा डाल दिया था और उसके बाद इसमें हमने बटर डाला है। और तड़का का मतलब होता है कि तड़के में हम जब तक सब कुछ नहीं डालेंगे जब तक इसका स्वाद नहीं आ पाएगा। तो हमने जीरा तो डाल दिया है, इसमें हमने अदरक लहसुन का पेस्ट और कद्दूकस किया हुआ अदरक वह भी हमने डाला है। और यह सब डाल के जैसे कि हमने आपसे बोला था कि हम बटर बाद में डालेंगे, बटर को हमें ज़्यादा नहीं जलाना है, उससे उसका dal makhani का स्वाद ख़राब हो जाएगा। अब जब हमारा बटर पिघल गया है, अब इसमें हम प्याज डाल देंगे। बहुत बारीक सा हमने कट किया था। और प्याज को हम हल्का सा भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। और यह सब भूनने के बाद और अब हमारा प्याज भी थोड़ा सा लाल होने लगा है। अब इसमें हमने हींग डाला है और उसके बाद अब इसमें हम कस्तूरी मेथी जो हमारा आता है उसका फ्लेवर यह dal makhani में बहुत ही अच्छा लगता है। और यह भी डाल के इसमें अब हम लाल मिर्च जो हमारा पिसा सा रहता है वह हम डालेंगे। यह प्रोसेस हम सबसे लास्ट में इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारा मिर्ची जो है वह जले नहीं। अगर यह जल जाएगा तो हमारा dal makhani बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। और अब हम गैस को धीमी सी कर देंगे और देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है हमारा तड़का। अब यह तड़का जो है तैयार हो गया है और इसमें हमने जीरा पाउडर भी डाला है। यह जीरा पाउडर का इसमें फ्लेवर बहुत ही अच्छा रहता है। और अब आप देखिए हमारा dal makhani कितना अच्छा लग रहा है। और इसके ऊपर से जैसे हमने कस्तूरी मेथी डाला था तो इसमें धनिया आप नहीं भी डालेंगे तो भी अच्छा स्वाद आएगा, लेकिन हमने डाल दिया है। और यह धनिया डाल दीजिए तो उससे इसका dal makhani का फ्लेवर और भी अच्छा आ जाएगा। और देखिए हमने फिर से इसमें बटर डाला है। अब हमारा dal makhani सर्व करने के लिए तैयार है जीरा राइस के साथ। आपको हमारी यह रेसिपी कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएं और आप एक बार यह dal makhani ज़रूर घर में ट्राई कीजिए। यकीन मानिए यह dal makhani बहुत ही टेस्टी, वैसे देखने से आपको समझ में आ रहा होगा कि हमारा dal makhani कितना अच्छा बना है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल को ऑल पे सेलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।